हेलो चिल्ड्रन, नमस्ते। आज का हमारा टॉपिक है दीपदान। दीपदान नामक एकांकी डॉक्टर रामकुमार वर्मा का एक प्रसिद्ध एकांकी है। दीपदान की कथा भी कुंवर उदय सिंह का संरक्षण करने वाली धाय माँ के द्वारा कुंवर उदय सिंह के प्राणों की रक्षा करने और उसके लिए अपने पुत्र चंदन के बलिदान करने के प्रसंग से संबंधित है। दीपदान की कथा वस्तु सन 1536 ईस्वी में राजस्थान के चित्तौड़ दुर्ग में घटित होती है। चित्तौड़ के महाराणा सांगा का देहांत हो चुका है और उनके राज्य का उत्तराधिकारी उनका सबसे छोटा पुत्र कुंवर उदय सिंह है, जिसकी उम्र अभी चौदह वर्ष है। कुंवर उदय सिंह की देखरेख और लालन पालन का कार्य पन्ना नाम की एक स्वामी भक्त स्त्री कर रही है, जिसे पन्ना धाय के नाम से जाना जाता है। उसका तेरह वर्ष का चंदन नाम का एक पुत्र भी है, जो कुंवर उदय सिंह के साथ खेलता रहता है। महाराणा सांगा की मृत्यु के पश्चात उनके भाई पृथ्वीराज का एक दासी पुत्र बनवीर, जिसकी आयु बत्तीस वर्ष है, राज्य पर अपना अधिकार करने के लिए प्रयत्नशील है। दीपदान की सारी कथा पन्ना धाय और बनवीर के ही इर्द गिर्द घूमती है। दीपदान की संपूर्ण कथा कुंवर उदय सिंह के कक्ष में घटित होती है। रात्रि का दूसरा प्रहर है। नेपथ्य में नारियों की सम्मिलित नृत्य ध्वनि एवं गायन का स्वर सुनाई देता है, जो धीरे धीरे हल्का हो रहा है। उदय सिंह आकर पन्ना धाई को बतलाता है कि बाहर सुंदर सुंदर लड़कियाँ तुलजा भवानी के सामने नाच रही हैं और दीपदान कर रही हैं। वह पन्ना को भी अपने साथ नृत्य करने के लिए ले जाने की जिद करता है, किंतु पन्ना इस बात के लिए तैयार नहीं होती। वह कुंवर उदय सिंह को समझाती है कि तुम तो चित्तौड़ के सूरज हो और इस राजवंश के दीपक तथा महाराणा सांगा के कुल दीपक हो। तुम्हें इस तरह नाच गाने को देखने के लिए नहीं जाना चाहिए। कुंवर उदय सिंह जो है रूठ जाते हैं। उदय सिंह के जाने के पश्चात पन्ना ने पास रावल स्वरूप सिंह की लड़की सोना, जिसकी उम्र 16 वर्ष है और जो अत्यंत रूपमती तथा कुंवर उदय सिंह की सहेली है, आती है। वह पन्ना से कुंवर उदय सिंह को अपने साथ ले जाने का आग्रह करती है, किंतु पन्ना धाई मना कर देती है। पन्ना को संदेह हो जाता है कि बनवीर के मन में कुंवर उदय सिंह को लेकर कोई षड्यंत्र का भाव है और उसी के लिए उसने यह दीपदान का उत्सव असमय आयोजित करवाया है, ताकि लोगों का ध्यान उत्सव में लगा रहे और वह अपने उद्देश्य में सफल हो जाए। इस बात में भी संदेह है कि सोना कहाँ से आ, <clears throat> बनवीर के षड्यंत्र में सम्मिलित है। वह सोना की बात को अस्वीकार कर देती है और नाराज़ होकर पन्ना को भला बुरा कहते हुए वहाँ से सोना चली जाती है। पन्ना धाय का अनुमान सही निकला। अंतपुर की परिचारिका सामली आकर पन्ना को बतलाती है कि बनवीर ने सोते हुए महाराणा विक्रमादित्य की छाती में तलवार भोंक कर हत्या कर दी है। उसे आशंका है कि कहीं अब वह यहाँ आकर कुंवर उदय सिंह को भी इस राज्य का उत्तराधिकारी समझकर उसकी हत्या न कर दे। इस विकट समय में आने वाली घटनाओं से थोड़ा भी विचलित न होते हुए पन्ना ने तत्काल निर्णय लिया कि अब राज्य के उत्तराधिकारी और कुलदीपक कुंवर उदय सिंह के प्राणों की रक्षा के लिए वह अपने पुत्र चंदन की बलि दे देगी। दुर्ग में झूठी पत्तल उठाने वाले कर्मचारी कीरत की मदद लेकर पन्ना ने कुंवर उदय सिंह को उसकी टोकरी में रखवाकर तथा झूठी पत्तलों से ढककर दुर्ग के बाहर बैरिस नदी के किनारे शमशान तक पहुंचवा दिया, ताकि उसे बाद में सुरक्षित अवस्था में कुंभलगढ़ ले जा सके। इसके पश्चात पन्ना ने कुंवर उदय सिंह के शयन कक्ष में अपने पुत्र चंदन को सुलाकर उसे चादर से ढक दिया। पन्ना की आशंका के अनुरूप राणा विक्रमादित्य की हत्या के पश्चात मंदाद बनवीर कुंवर उदय सिंह के कक्ष में आता है और पन्ना के बहुत रोकने के पश्चात भी चंदन को कुंवर उदय सिंह समझकर अपनी तलवार के प्रहार से उसकी हत्या कर देता है। पन्ना ज़ोर से चीख कर मूर्छित हो जाती है। कमरे में मंद लो से दीपक जलता रहता है और यहीं पर जो है सब कुछ।